अर्विंद केजवाल की गिरफतार इससे खफा आमात्मी पार्टी राश्टरपते के अभीभाशन का किया बहिश्खार देल्दे की सीम अर्विंद केजवाल को जमानत मिल नहीं वाले थी कि ये जमानत CBI की कस्टडी में बदल गए जिसको लेकर आमात्मी पार्टी ने करा बिरोथ जताया है तो इस बीच आमात्मी पार्टी के लिए राहत भरी खबर भी सामने आई है तो क्या है पूरा मामला देखिए इस रेपोर्ट में दिल्दे के सीम अर्विंद केजवाल की CBI गिरफतारी को लेकर आमात्मी पार्टी ने करा बिरोथ जताया है बिरोथ की गूंज संसग में भी सुनाई दी गई सीम केजवाल की रहाई को लेकर और एजन्सियों के दुरुत्यों को खिलाफ आमात्मी पार्टी के नेताओनें संसग के बाहर बिरोथ प्रदर्शन की इसके साथ ही उन्होंने प्रधानमतिर दनींद्र मोदी से जवाब भी मांग की यहां तक की उन्होंने राश्टरपते के अभीभाशन का भी बहिश्कार किया आमात्मी पार्टी ने राज्य सभा सांगसत संजे सिंग और अन्य आप नेताओनें संगसत धवन पहुचकर कींद्र संकाल के खिलाफ जम कर नारे बाजी की केजिवाल जिंदाबात ताना शाही नहीं चलेगी जैसे नारे संगसत के बाहर सुनाई दिये गए हाथों में तक्तिया लेकर पहुचे आप नेताओनें कहा कि केंद्र की ताना शाही नहीं चलेगी और अर्विंद केजिवाल को रिहाग करना ही पोका संगसत के बाहर विरोत प्रदर्शन के दोरान संजे सिंग ने कहा जब उनकी जमानत सुप्रीम कोट से मन्जूर होनी थी तब सुप्रीम कोट से उनके रिहाई की पूरी समभावना थी उस समय केजिवाल को पीबी आई ने गिरफतार कर लिया तो मुझे लगता है कि ये ताना शाही का बहुत बड़ा उदाहरन है और प्रधानमद्री को जाच एजिंसियों के दूरुपयों पर बोलना चाहिए इस पर रोक लगाने चाहिए और अर्विन केरिवाल को रिहा किया जाना चाहिए तो वहीं आमात्मी पार्टी के लिए राहत भरी खबर सामने आई है कि आप नेता और सांगसत संजे सिंग का राजसभा का निलंबन समाप्त हो गया है इसके लिए आप नेता ने राजसभा के सभापती जगदीब धनकर का आभार जताया है संगसत संजे सिंग को पिछले साल मौनसून सत्र के दौरान राज्य सभाव से निलमवित किया गया था आप नेता संजे सिंग ने अपने एक्स एकाउंट पर पोस्ट किया लगभक एक साल के बाद संगसत में जाने की अनुमती प्राप्थ हुई निलमबन खत्म हुआ झाल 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 झाल झाल